कॉंग्रिस एद्रक्ष राहूल गांदी ने चेनाई के स्चेला मेरिस महिला कॉलेज में यवां को संबोधित किया इस दौरान राहूल गांदी ने बीज़पी सरकार पर और पीएम मोधी पर निशाना साधा राहूल गांदी ने कहा कि चीन में 24 गंटे में 50,000 नौकरियों का फ्रिजन होता है लेकिन भारत में सिर्फ 450 नौकरियों का ही उन्होंने कहा कि आने वाले 20 सालों में हमारी चनौती चीन के साथ है भारत में इस समय दो विचारधाराओं के मद्य वैचारिक लड़ाई चल रही है एक विचारधारा कहती है कि देश के सभी लोगों को साथ रहना चाहिए दूसरी विचारधारा वर्तमान सरकार की है उसका मानना है कि एक विचार हमारे देश पर थोपा जाना चाहिए नहीं थोपा जाना चाहिए हमारे समाज में मैलाओं की भूमिका के बारे में उनका एक विशेश द्रिश्टिकून है वहीं रॉबर्ट वाज्रा के सबाल पर राहूल गांधी ने कहा कि सरकार किसी से पुछताश कर सकती है कानून को सभी के लिए बराबर काम करना चाहिए प्रधान मंतरी का नाम भी रफैल डील में शामल है ऐसे में उनसे भी सबाल पूछे जाने चाहिए राहूल ने कहा कि आखरकार प्रधान मंतरी रफैल मामले पर क्यों चुप है झाहिए